आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे बोला है कि name the product obtained when hydrogen react under suitable conditions with nitrogen, carbon monoxide and lead oxide. अब हमें यहाँ प्रोडक्ट्स के नाम बताने हैं जब हमारा Hydrogen रिएक्ट करेगा Nitrogen के साथ, कार्बन monoxide के साथ और लेड ऑक्साइड के साथ। तो देखो अब यहाँ पे आपका N2 है, तो जब इसकी रिएक्शन हम Hydrogen के साथ कराते हैं तो बेसिकली हमें यहाँ पे अमोनिया मिलता है। इसको हम हेबर प्रोसेस भी बोलते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं रिएक्शन बैलेंस करूँ तो दो Nitrogen है तो दो, अब Hydrogen कितने आपके यहाँ पे सिक्स, तो यहाँ पे थ्री, इस तरीके से। तो बेसिकली ये आपको क्या देता है, अमोनिया देता है। ये आपको क्या देता है, अमोनिया। और ये आपका कौन सा प्रोसेस होता है, हेबर प्रोसेस होता है। अब यहाँ पे अगर सेकंड की बात करूँ तो सेकंड में आपको बोला है कार्बन monoxide. अब इसका रिएक्शन आपको Hydrogen के साथ कराना है, तो जब हम कार्बन monoxide का रिएक्शन Hydrogen के साथ कराते हैं तो हमें यहाँ क्या मिलता है, मिथेनॉल मिलता है। हमें क्या मिलता है, मिथेनॉल। अब यहाँ पे चार Hydrogen है तो ये आपका यहाँ पे ट्वाइस आ जाएगा, तो आपको क्या मिलता है यहाँ पे, मिथेनॉल। यहाँ पे हमारा क्या होता है, मिथेनॉल प्रोड्यूस होता है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें लेड ऑक्साइड की, तो अगर मैं लेड ऑक्साइड की रिएक्शन कराऊं किसके साथ, Hydrogen के साथ, तो मुझे यहाँ क्या मिलेगा, ये क्या करता है, इसको इसको क्या करता है, रिड्यूस कर देता है, क्योंकि यहाँ पे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस टू, इसकी माइनस टू। अब ये इसको रिड्यूस करके किस में कन्वर्ट कर देता है, लेड प्लस आपका यहाँ पे वाटर में, किसमें, वाटर में। यहाँ पे अगर आप देखो तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो, तो बेसिकली इसको इसने क्या किया, रिड्यूस कर दिया। और यहाँ पे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो है और यहाँ पे इसका प्लस वन है, तो खुद क्या हो गया वो ऑक्सीडाइज। तो यहाँ पे आपको क्या मिलता है, लेड मिलता है। बेसिकली आपको यहाँ लेड मिलता है। तो ये हमारी क्या हो गई रिएक्शन। जब आपने रिएक्शन कराई यहाँ पे तो आपको जो प्रोड्यूस हुआ आपका अमोनिया, मिथेनॉल एंड हमारा lead. Okay guys, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।